रिजर्व बैंक ऑफ INDIA ने PAYTM पर बड़ी कार्रवाई की है। केंद्रीय बैंक ने पीपीबीएल की तमाम सर्विसेज पर प्रतिबंध लगा दिया है। इसके बाद बहुत से लोगों को लग रहा है कि PAYTM भी बंद हो रहा है। हालांकि ये कहानी थोड़ी अलग है। यहाँ कार्रवाई PAYTM पर नहीं बल्कि Paytm पेमेंट बैंक पर की गई है। आइए जानते हैं कि आप पर इसका क्या असर पड़ेगा। Paytm पेमेंट बैंक पर RBI की कार्रवाई के बाद यूजर्स में काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है। बहुत से लोगों को ऐसा लग रहा है कि ये कार्रवाई PAYTM पर की गई है और जल्द ही PAYTM की सर्विसेज बंद हो जाएगी। हालांकि ऐसा नहीं है, कहानी थोड़ी अलग है। यहाँ पर कार्रवाई Paytm पेमेंट बैंक पर की गई है। अगर आप PAYTM ऐप यूजर हैं तो आप पर इसका प्रभाव नहीं पड़ेगा। आप पहले की तरह ही यूपीआई पेमेंट कर सकेंगे। आइए जानते हैं कि RBI के आदेश के बाद PAYTM और Paytm Bank की कौन-कौन सी सर्विसेज आपको मिलेंगी। अगर आपका Paytm पेमेंट बैंक में अकाउंट है तो 29 फरवरी के बाद आप उसे इस्तेमाल नहीं कर पाएंगे। हालांकि केंद्रीय बैंक ने 15 मार्च तक का यूजर को वक्त दिया है। यूजर 15 मार्च तक अपने अकाउंट से पूरा डिपॉजिट निकाल सकते हैं। वहीं आप Paytm पेमेंट बैंक का वॉलेट यूज नहीं कर पाएंगे। वॉलेट के साथ अगर आपका फास्टैग Paytm पेमेंट बैंक से लिंक है तो भी आप उसे रिचार्ज नहीं कर पाएंगे। Paytm पेमेंट बैंक का इस्तेमाल करके आप gift card, Paytm wallet recharge या कोई दूसरी सर्विसेज यूज नहीं कर पाएंगे। Paytm पेमेंट बैंक की सर्विसेज यूज नहीं कर पाएंगे। अकाउंट में कोई भी नया ट्रांजैक्शन नहीं होगा। आप अपने पैसे निकाल सकते हैं, इसमें कोई टॉपअप नहीं होगा। इससे फास्टैग रिचार्ज नहीं करा पाएंगे। आइए आपको बताते हैं कि अब आपको कौन सी सर्विसेज मिलती रहेगी। अब सवाल आता है कि आप क्या-क्या यूज कर सकते हैं। अगर आप सिर्फ PAYTM ऐप को यूपीआई ऐप की तरह यूज करते हैं तो आप पर कोई असर नहीं पड़ेगा। आप इसके जरिए कहीं भी आसानी से पेमेंट कर सकेंगे। इसके अलावा आप रिचार्ज भी कर सकेंगे। हाँ, इन सब के अलावे आपको अपने बैंक अकाउंट का इस्तेमाल करना होगा। अगर Paytm पेमेंट बैंक से आपकी कोई ईएमआई या फिर स्टेटमेंट पेंडिंग है तो उसे तुरंत ही क्लियर करा लें। 29 फरवरी के बाद आप इस पेमेंट बैंक के जरिए कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर पाएंगे। हालांकि केंद्रीय बैंक ने पीपीबीएल के यूजर्स को मौजूदा डिपॉजिट निकालने या फिर इस्तेमाल करने का मौका दिया है।